शार अपरतम दो जय स्ट्रिक्रिष्ट और नवरात्री का चौथा दिन है इसलिए मादा जय गारा जय मादा दी देखे यह जो संसार है अगर देखा जाए तो बड़ा ही बिचित्र है इसी हर मनुष अपनी अपनी द्रिष्टी से देखता है जैसी जिसकी द्रिष्टी होती है कहते हैं वैसी ही स्ट्रिष्टी तो उसी भाव से जो व्यक्ति जिसको जिस भाव से देखता है इस संसार को जिस रूप में देखता है यह संसार उसको उसी रूप में दिखाई देता देखिए कहा गया है कि एक भौतिक संसार है और मतलब एक प्रतक्ष आँखों से देख सकते हैं और एक आंत्रिक संसार जिसको अंतह मन चेतना के द्वाराश का दर्शन होता है और वह बड़ा ही पवित्र होता है तो हम सभी लोग जो भौतिक जगत है इसमें नाना प्रकार के हमें सुख दिखाई देते हैं और हम इसी सुख के पीछे दोड़ते हैं और इसी सुख की कामना भी करते हैं कि इस शुख की प्राप्ती हमें हो जाए लेकि अंतह मन का जो शुख है वह शुख पाने की लालसा ही नहीं करते हैं और आप देखेंगे कि जितना हम शुख के पीछे भागते उतना ही हमें दुख होता है जितना ही बड़ा सुख उतना ही बड़ा दुख है एक्तम प्राइट आप देखिए लोग कहते हैं शुक के पीछे भागते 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 यूँकि ब्यक्तिकी इच्छाओं का अंत नहीं हो सकता है वह इसी भौत जो भौतिक जगत है और अपनी च्छाओं इसी भौतिक जगत में भौतिक शुक शाधनों से उर्ड करना चाहता है इसले लग जाता है एक उसकी इछा पुर्ड नहीं होई कि दूसरी जग जाती है और ऐसे करते करते वह मरना सनगिस्ती में आजाता है तब जीवन में घटना घटित होती है कि मन को शांती नहीं मिल रहे है तब किशी सन्यासी की सरण में आप चाते हैं और वे कहता अंतह चेतना क्योंकि ब्यक्ति की इच्छाओं का अंत कभी है ही न वो मरने तक बिस्तरव पड़ा रहे न तो भी उस्षी कोईन को इच्छा जरूर रहती है इच्छाएं तो सांत ही नहीं हो सकती है इसलिए कहा गया ब्यक्ति को अपने मन और मानी पर कंट्रोल एक तो नियंत्रण जरूर रखना चाहें लोग कहते हैं बिया यह जोता है बिना नियंत्रण बिना नियंत्रण या फिर बिना चाभु या बिना अंकुष कि कोई जीव हो जन्तु हो चाहे मानों हो वह बिगड जाता है ऐसे ही व्यक्ति का मन भी है यह सरीर भी है अगर नियंत्र न रखा जाये तो व्यक्ति का जो जीवन है वह अब्यार्थ हो जाएगा हमेश्वयम इस पर नियंत्रण रखना होता है अब जैन दर्शन को देखेंगे तो जैन दर्शन में मनुष्य की पांच इंद्रियां और पांचों इंद्रियों पर नियंत्रण रखने की बात कही गई है कहा गया है यह पांचों इंद्रियां क्योंकि इश्वर ने क्या किया है हमारे जितनी भी इंद्रिया है उनका जो छेध है न बाहर की दिशा बनाया है अंदर की तरफ नहीं बनाया है इसी लिए अंदर की तरफ देखना बड़ा मुश्किल हो जाता है जैसे सीधे गाड़ी चलाना हो तो बड़ी आसानी फिचल जाती, उल्टी गाड़ी चलानी हो तो बड़ी प्रवावलम होती है, दिक्कतों का सामना करना पड़ता है तो ब्यक्ति को बाहर देखना आसान हो जाता है अंदर देखना आसान नहीं होता और आप देखेंगे इन्हीं पांच इंद्रियों के कारण ब्यक्ति कभी-कभी मृत्यों के बड़ा करीब पहुचा जैसे आप देखेंगे कि जैसे जिववा मिली हुई है बोली लोग कहते हैं जिववा पर अगर लगाम नहीं है ति कुछ भी खाने को तया हुआ है क्योंकि लोग कहते हैं न श्वाद के लिए खार है वह श्वाद के लिए खार है वह तो ठीक है लेकिन जो तुम खार है हो इससे नुक्षान न हो जाए दूसरी बात इसी जिववा से हम बाड़ी अर्थत बोलते भी हम जो भाशा बोल रहे हैं ऐसा न हो कि सामने वाले को दुख क्योंकि हमारे बाड़ी से अगर किसी को कष्ट हो रहा है तो यह ठीक नहीं है धर्म ग्रंतों में कहा गया आप ऐसी बाड़ी बोलिए कि मन का पाड़ अर्ण को सीतल करें आपको सीतल है तो बाड़ी को इस तरह बोलिए कि आपका मन भी बाड़ने पस्ताय नहीं के रहे हैं यार हमने बड़ा बुरा बोल दिया क्योंकि जो भाशा आपको अच्छी लगती वही भाशा दूसरे को भी बोलनी चाहिए आप अपने लिए चाहते हो कि मुझे लोग शही से बोले और दूसरे के साथ करब़ आदूसरे के साथ गरब़ भाशा बोलते हो कैसी चलेगा और एक खाने पीने के लिए जीववा है इसको श्वाद मिलता जाए खाता जाए खाता जाए आएशे बहुत से पतार थे जिनका श्वाद तो अच्छा है लेकिन सेहत के लिए अच्छा नहीं है तो जीववा पर कंट्रोल होना चाहिए शुगंद नाक से आप शुगंद लेते हैं शुगंद लीची लेकिन इसी नाक से दुर्गंद भी सुमते हैं शुगंद के पीछी तिना मत पागल हो जाए आप ऐसे अस्थान पजा पहुचेंगे जहां मौत करी हो जैसे हीरन को देखें उसके नाभी में ही कस्तूरी होता है और उस कस्तूरी की सुगंद की वज़े से विचारा हीरन खा नहीं पाता है उस कस्तूरी को बन-बन जंगल-जंगल घूमता है यह सुगंद कहां से आ रही है मुझे मिल जाए सुगंद के कारण दोड़ते दोड़ते कुछ खाता पिताने अंदर भूब के मारे तड़के दम तोड़ देता है हम द्रिष्ट शे आँखों से दिखते हैं हमारे देखने का नजरिया अगर सही नहीं है शामने वालों को बुरा लग रहा है तो युद्ध हो शकता है इसलि चीजों को आप ना देखिए जिसको देखने से आपका जीवन भी गड़ सकता है आपके चरित्र पर लांचन लग सकता है ऐफेच चीजों को आपको नहीं देखना चाहिए आँखों पर नियंतर रखिए कि नहीं भाई ऐसे ही अपकी स्कीन है तचा है इसे भी ठंडी कभी गर्मी अभी कुछ और आनन्द आता है तो कब क्या करना है इस पर भी थोड़ा नियंतर रखिए ऐसे ही अंग है आपके पाच कानों को सुनना प्रसंद है क्या सुनना क्या नहीं क्या सही है क्या गलत अगर बुरी जीजी आप बार बार सुन रहे हैं तब बुरी शंगती इ अच्छी सी सुनेंगे तो अच्छे रास्ते बजाएंगे तो देखिए मनुष्य का जो जीवन है कहा गया मानुष्य जो जनम मिना है कई जनमों के पुर्ण जीवन मिला है तो इसको ब्यर्थ न गवाईए कुछ अच्छे कारियों में लगाईए अपने इंद्रियों पर न बिजय प्राप्त कर ले वह महावीर जो अपने इंद्रियों पर बिजय प्राप्त कर लेता वही तो महावीर है क्योंकि अपने इंद्रियों पर बिजय प्राप्त करना पहुत बड़ी बात होती है किसी एक ही इंद्री पर बिजय प्राप्त कि दीरे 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 हो शकता है आप सारी इंद्रियों को अपने नियंत्रण में कर सके और जब अपने नियंत्रण में इनको कर लेंगे तो आप देखेंगे आपका जीवन बड़ा ही सुख में हो जाए नहीं तो इन्हीं इंद्रियों के कार्ण जीवन में बड़ा भुगतना भी पड़ता है तो आज के लिए थना है फिर किशी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए जाय स्रीक्रिश्ट